एक्ट्रेस rekha की रियल लाइफ हमेशा विवादों और गहरे राजों से घिरी रही है। rekha ने जितना नाम फिल्मों से कमाया, उससे कहीं ज्यादा उनके अफेयर्स ने लाइमलाइट बटोरी है। अमिताभ बच्चन से लेकर sanjay dutt के साथ rekha के रिश्तों ने जमकर लाइमलाइट बटोरी। rekha पर कई एक्टर के घर तोड़ने का भी आरोप लगा है। एक समय ऐसा था जब शादीशुदा मर्दों के लिए rekha अभिशाप मानी जाने लगी थी। nargis dutt ने तो उनके लिए क्या कुछ नहीं कहा। एक्ट्रेस rekha को nargis dutt बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। इसकी वजह थी उनके पति सुनील दत्त और बेटा sanjay dutt. दोनों एक्टर ने rekha के साथ कई फिल्मों में काम किया था, जिसके बाद दोनों के साथ ही rekha के इश्क के चर्चे होने लगे थे। ये बात Nargis को बिल्कुल रास नहीं आई। जब Nargis ने सुनील दत्त के साथ rekha के चर्चे सुने तो वह बौखला गई और rekha को दुश्मन मान लिया। Nargis ने साल 1976 में एक इंटरव्यू दिया। इसमें उन्होंने rekha को लेकर खुलकर बात की। एक्ट्रेस ने rekha को कोसते हुए कहा था, rekha मर्दों को इस तरह के सिग्नल देती थी कि जैसे वह आसानी से उनके लिए उपलब्ध है, जबकि कुछ लोगों की नजर में वह किसी चुड़ैल से कम नहीं है। Nargis यही नहीं रुकी, उन्होंने कहा कि कभी-कभी मुझे लगता है कि मैं rekha को ज्यादा जानने लगी हूं, पर अब मैं उनकी दिक्कत समझ गई हूं। मैंने अपनी जिंदगी में ऐसे कई बच्चों के साथ काम किया जिन्हें साइकोलॉजिकल परेशानियां होती है। rekha हमेशा खोई रहती है, उन्हें एक मजबूत आदमी की सख्त जरूरत है। Nargis अपनी सादगी और तहजीब के लिए जानी जाती थी, लेकिन जब उन्होंने rekha को लेकर ये बात कही तो पूरे हिंदी सिनेमा में खलबली मच गई। शॉकिंग बात तो ये थी कि rekha का सिर्फ सुनील दत्त के साथ ही नाम नहीं जुड़ा था, बल्कि Nargis के बेटे sanjay dutt के साथ भी उनके अफेयर के खूब चर्चे हुए थे। वहीं जब rekha और sanjay dutt की शादी की खबरें आई तो sanjay dutt ने सफाई पेश करते हुए सारी खबरों को अफवाह करार दिया था। आई होप फ्रेंड आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। Bollywood के इसी प्रकार के मजेदार और मनोरंजक किस्से सुनने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video.